इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी. सबसे अधिक लाप पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लेना चाहिए और आपको तब तक नहीं रोकना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर इसकी सिफारिश न करे. यह आपके रक्ट शरकरा के स्तर को नियंतरत कर रहा है और भविश्य में गंभीर जटलताओं को रोकने में मदद कर रहा है. यह दवा लेते समय अपने चिकित सकद्वारा अनुशन सित आहार और व्यायाम कारिक्रम पर बने रहना महत्वपूर्ण है. आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. इस दवा को लेने के सबसे आम दुश प्रभावों में दस्थ, मतली, उल्टी, पेट खराब, सिर्दर्द और गले में खराश शामिल है. यदि आप इंसुलिन या सलफ़नीलूरिया जैसी आन्य मधुमे की दवाएं भी ले रहे हैं, तो निम्न रक्ट शरकरास्तर यानि की हाइपोगलाईसीमिया एक संभावित दुश प्रभाव है. इसलिए आपको यह जानना होगा कि इसे कैसे पहचाना जाए और इससे कैसे निप्ता जाए. यह दवा सभी के लिए उप्यूक्त नहीं है. इसे लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को यह बताना चाहिए कि क्या आपको कभी केड्नी, लीवर या हिरदे रोग, अग्नियाशे की समस्या है, या यदि आप बहुत अधिक शराब पीते हैं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. कुछ हन्य दवाएं इसे प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए ले रही हैं. आपको शराब पीने से बचने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि यह रक्ठ शरकरा को कम करता है. आपका डॉक्टर उपचार से पहले और उपचार के दौरान आपके गुर्दे के कार्या और रक्ठ शरकरा के स्तर की जांच करेगा. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.